अच्छा, एक बात तो है कि वीडियो गेम जब हम खेलते हैं तो मेन कैरेक्टर्स पर सब ध्यान देते हैं, जैसे कार्ल जॉनसन, सीजे है ना, टॉमी वर्सिटी और माइकल, ट्रेवर, फ्रैंकलिन, ये जीटीए के जितने भी कैरेक्टर्स हैं। और नॉर्मली जो भी हम वीडियो गेम खेलते हैं, जो उसका मेन हीरो होता है उस पर ध्यान देते हैं, उन पर ध्यान नहीं देते हैं जो सड़क पे चलते वाले लोग होते हैं, जो क्राउड होती है, जो भीड़ होती है, जो अजीब तरीके से ऐसे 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 चलती रहती है। <laughs> जीटीए में देखा होगा ना, लोग इधर उधर चलते रहते हैं। उनको चलाने के लिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल होता है। अब पुराने गेमों में नहीं, अब के जो गेम होते हैं उसमें जो क्राउड होती है उसमें एआई का इस्तेमाल होता है। दैट मीन्स वो आपको सेंस कर सकते हैं। तो सवाल यही है आज का कि क्या एनपीसीज जो वीडियो गेम्स में जो घूमने वाली क्राउड होती है, क्या वो आपको देख सकते हैं, क्या वो आपको पहचान सकते हैं? इस चीज के बारे में बात करें, क्योंकि एआई है। एआई का मतलब होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मतलब कृत्रिम रूप से सोचने समझने की शक्ति। अब जबकि कृत्रिम रूप से उनको सोचने समझने की शक्ति दी है, तो वो ये पता भी होगा कि आप कैरेक्टर और कहां हो, तो आपका पीछा कर सकते हैं, या उन्हें पता है कि आप गेम में हो। ये जो एआई होता है ये प्रोग्रामेबल एआई होता है। ये सिर्फ वही काम करते हैं जिस काम को करने के लिए इनको प्रोग्राम किया जाता है। जी नहीं, इसमें आर्टिफिशियल इमोशंस वगैरह नहीं दिए जाते हैं इन लोगों को। तो हाँ, ये लोग सेंस कर सकते हैं कि आप हो गेम में और कैसे हो, क्या कर रहे हो, उसके प्रति रिएक्ट भी कर सकते हैं, लेकिन ये पूरे तरीके से इंटेलिजेंट नहीं होते। अब बहुत सारी गेम है, हॉरर गेम्स का एग्जांपल मैं ले लेता हूं। ये बहुत सारी चीजों को एनालाइज करते हैं, जैसे कि अगर कोई हॉरर गेम आप खेल रहे हो तो कितनी तेज आप चल रहे हो, कितना छुप छुप के चल रहे हो, उस विलन तक पहुंचने में कितना टाइम आप लगा रहे हो, उससे आपका एंजाइटी लेवल डिसाइड किया जाता है। और जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होती है उसमें एंजाइटी जो आपकी है, मतलब आप कितना डरे हुए हो गेम को खेलते हुए, वो एक वेरिएबल होता है जो कि बदलता रहता है। आपको पता होगा प्रोग्रामिंग में वेरिएबल्स होते हैं, तो वो जो वेरिएबल है वो बदलता रहता है। जब वो वेरिएबल हाई होता है, दैट मीन्स आप ज्यादा डरे हुए हो गेम में, तो आप विलन से थोड़ा छुपोगे भी, एकदम धीरे धीरे चलोगे, फूक फूक के कदम रखोगे, तो इसका मतलब आपका एंजाइटी लेवल हाई है, तो वो आपको गेम में और डराने की कोशिश करेगा। सो हाँ, ये पूरा एक प्रोग्राम है जिसे आप दूसरी लैंग्वेज में ये भी कह सकते हो कि जो एनपीसीज होते हैं, जो एनिमीज होते हैं, जो बॉस होते हैं, वो ये सेंस कर सकते हैं कि गेम में आपके क्या इमोशंस हैं और उसी के हिसाब से रिएक्ट भी कर सकते हैं। प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस ऐसे ही काम करती है कि इफ दिस देन दैट, ऐसे करके जो होते हैं स्टेटमेंट्स होते हैं, आपको पता ही होगा ये बिगिनिंग की चीजें हैं बहुत। तो हाँ, एनपीसीज आपको सेंस कर सकते हैं। इन एनपीसीज को बनाने के लिए ज्यादा मेहनत नहीं की जाती, इनके फेशियल कैरेक्टर्स वगैरह बहुत ही ऐसे ही बनाए जाते थे, पहले बनाए जाते थे, आजकल तो काफी एडवांस हो गए हैं ये लोग भी। और जीटीए में अगर आप किसी एनपीसी को फॉलो करेंगे, मतलब ऐसे ही जो क्राउड में, तो आप देखोगे वो ऐसे चलता है, फिर ऐसे मुड़ता है, फिर थोड़ा ऐसे चलता है, फिर थोड़ा ऐसे चलता है, फिर ऐसे चलता है। इनका काम यही होता है। और कुछ कुछ तो ऐसा भी कहा गया है कि बहुत अजीब बिहेव करते हैं।
और कई बार तो ये आ, कुछ ऐसी चीज़ें भी करते हुए पाए जाते हैं जो कोई सोच भी नहीं सकता। तो काफ़ी मिस्ट्री है। जीटीए गेम्स वैसे भी बहुत ज़्यादा इस चीज़ के लिए कुख्यात हैं कि इसमें कुछ सीक्रेट चीज़ें छुपी हुई होती है जिसको लोग आगे आने वाले दस साल तक भी नहीं ढूंढ पाए थे। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें छुपी हुई इल्यूमिनाटी ले लो जीटीए में, है ना, और उनके जो फ़ोन कॉल्स हैं, उनके रेडियो स्टेशंस हैं, इल्यूमिनाटी ले लो, सेटनिस्ट की मैसेजेस ले लो, और रिसेंट हुई हुई हैपनिंग्स के बारे में ले लो जो रियल वर्ल्ड में हुई हैं, उन सारे रेफरेंस आपको जीटीए उसमें मिलते हैं, उनके एनपीसीज में भी मिलते हैं। तो हाँ, ये सही बात है, वो आपको सेंस कर सकते हैं। ये बहुत अलग टॉपिक था। ऐसे ही छोटे छोटे अगर क्वेश्चन है, क्यूरियोसिटी है आपके दिमाग में और आप जानना चाहते हो कि ये चीज़ कैसे हो रही है, ये कैसे हो रहा है, वो कैसे हो रहा है, तो आप खुले दिल से मुझसे पूछ सकते हो। कमेंट सेक्शन में पूछिए, उसका आंसर मैं जरूर दूंगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज़ के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.